नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Online Legal Advice में। मैं हूं अशोक पांडे। हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने हमारा channel Online Legal Advice subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे हमारे लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहें, आप तक पहुंचते रहें। दोस्तों, हमेशा एक सवाल ये पूछा जाता है कि अनकॉन्टेस्टेड डिवोर्स है। अनकॉन्टेस्टेड डिवोर्स का मतलब क्या हुआ कि म्यूचुअल डिवोर्स है, जहां पर पति पत्नी आपस में आपसी सहमति से तलाक लेते हैं, डिवोर्स लेते हैं, अलग हो जाते हैं। तो इस कंडीशन में समय कितना लगता है, क्योंकि समय की चिंता हर एक को होती है। तो आज यही हमारा टॉपिक है। हमारे जो डिवोर्स के टॉपिक थे, जिसके पहले मैंने आपको बताया था डिटेल में, तो वहाँ पर काफ़ी लोगों ने मुझे सवाल पूछा कि कितना समय लगता है अगर डिवोर्स अनकॉन्टेस्टेड है। इसके पहले जो वीडियो था मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि आखिर डिक्री और जजमेंट अगर आपको कोर्ट से लेना है तो उसमें कितना समय लगता है। इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि कितना समय लगेगा अगर अनकॉन्टेस्टेड डिवोर्स है, म्यूचुअल डिवोर्स है। तो ये एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। तो समझते हैं जो सबसे ज़्यादा लॉयर से ये सवाल पूछा जाता है। सबसे ज़रूरी बात यह है कि अगर जहां कर कभी भी म्यूचुअल डिवोर्स की बात आती है, दोनों ही यानी पति और पत्नी दोनों को ही आपस में अपने सारे इश्यूज को सेटल करना होता है। सबसे पहला, अगर बच्चे हैं तो चाइल्ड सपोर्ट, मतलब बच्चे की परवरिश के लिए या बच्चे के एडुकेशन के लिए कौन कितना पेमेंट करेगा, किस तरीके से उसकी देखरेख होगी, इसके ऊपर बात करना सबसे ज़रूरी है। और म्यूचुअल डिवोर्स के केसेस में सबसे पहले इस क्वेश्चन को आपको सेटल करना चाहिए। दूसरा, चाइल्ड कस्टडी, यानी बच्चे की जो फिजिकल कस्टडी है, तो फिजिकल कस्टडी किसके पास रहेगी, वो मदर के पास में रहेगी या फादर के पास में रहेगी, तो यह देखना भी काफ़ी ज़रूरी है। इसके बाद प्रॉपर्टी होती है, शायद उन्होंने जॉइंट प्रॉपर्टी ली हो या अलग हस्बैंड के नाम पे प्रॉपर्टी हो या केवल वाइफ के नाम पे प्रॉपर्टी हो, तो इस कंडीशन पे जो प्रॉपर्टी है वो मैरिटल डिस्प्यूट के बाद में प्रॉपर्टी किस तरीके से डिटरमाइन होगी, किस तरीके से डिवाइड होगी, इस क्वेश्चन को डिसाइड करना ज़रूरी है। विजिटेशन, यानी पति को अगर, अ, चाइल्ड, चाइल्ड कस्टडी है तो माँ किस तरीके से विजिट करेगी, बच्चे को कैसे मिलेगी, तो विजिटेशन और एक्सेस राइट को डिटरमाइन करना ज़रूरी है। अगर माँ के पास में कस्टडी है तो फादर या उनके पेरेंट्स किस तरीके से विजिटिंग और एक्सेस राइट लेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपके कंसेंट टर्म पे या कि आपके मैरिज अग्रीमेंट जो भी आप डिवोर्स के लिए बना रहे हैं तो इस अग्रीमेंट में आपको मेंशन करनी चाहिए। मेंटेनेंस का सवाल भी बहुत ज़रूरी है। मेंटेनेंस यानी पति पत्नी को कितना मेंटेनेंस देगा, एलिमनी क्या देगा, तो ये सारी चीज़ें आपके म्यूचुअल डिवोर्स पे आ जाती हैं। समय नहीं ज़ाया करते हैं और आते हैं और बात करते हैं वापस से अपने टॉपिक पे, जहां पर लगभग छः महीने का समय लग जाता है अगर आपने म्यूचुअल डिवोर्स फाइल किया है। मैंने आपको एक वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि इस छः महीने को भी कैसे आप वेव ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारे वीडियो सेक्शन में जाकर के आप प्रॉपर इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यह भी ध्यान रखने वाली बात है कि जो म्यूचुअल डिवोर्स के जितने भी केसेस हैं वो छः महीने से लेकर के डेढ़ साल यानी 18 महीने तक एक्सटेंड किए जा सकते हैं। किस तरीके से एक्सटेंड होंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। जहां पर जो भी मैंने आपको ये इश्यूज बताए, यानी child custody, child support, visiting, division of property, alimony, maintenance, अगर ये सारे इश्यूज में से कोई भी अगर रह गया, बच गया या सॉल्व नहीं किया आप लोगों ने, तो आपका केस एडजर्न हो सकता है, आगे बढ़ सकता है, एक्सटेंड हो सकता है। और आप कब तक एक्सटेंड कर सकते हैं? डेढ़ साल तक, यानी छः महीने कम से कम म्यूचुअल डिवोर्स में लगेगा और डेढ़ साल यानी 18 महीने मैक्सिमम आपको लग सकते हैं। कंडीशन यही है कि अगर आपने कोई इश्यूज सेटल नहीं किए हैं, अगर आपने सारे ख़त्म कर लिए हैं, तो एग्जैक्टली छः महीने में आपका केस ख़त्म हो जाएगा। वेव ऑफ भी कर सकते हैं। इसके साथ ही मेरे को आपको यह भी बताना ज़रूरी समझ में आ रहा है कि आपको दो लॉयर अपॉइंट करने, यानी पति और पत्नी दोनों की तरफ से आप अलग-अलग लॉयर अपॉइंट करेंगे म्यूचुअल या अनकॉन्टेस्टेड डिवोर्स में, या एक ही लॉयर से आपका काम बन जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोगों के बीच में ज़्यादा कोई डिस्प्यूट नहीं है तो आप एक ही लॉयर अपॉइंट कर सकते हैं। आपका एक ही लॉयर दोनों की तरफ से रिप्रेजेंट करके आपको लिटिगेशन में हेल्प कर सकता है। अगर आपको इस सारी प्रोसीजर के बारे में जानकारी है तो आप खुद भी कर सकते हैं, लेकिन आपको ऐसा लगता है कि फॉर सेफर साइड, मतलब आपके हित की सुरक्षा के लिए, रक्षा के लिए आपको अपनी तरफ से, आपकी वाइफ को अपनी तरफ से लॉयर अपॉइंट करना ज़रूरी है, तो इस कंडीशन पे भी आप कर सकते हैं। दोनों के ही अलग-अलग लॉयर होंगे जो आपको म्यूचुअल डिवोर्स में हेल्प करेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा निश्चित रूप से आप कमेंट बॉक्स पे मेंशन कीजिए। आपके सवालों का भी मैं स्वागत करता हूँ, आप मुझे सवाल मेंशन कीजिए कमेंट बॉक्स पे। और अगर आप अपनी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझे बात करना चाहते हैं तो आप अपॉइंटमेंट लेकर के मुझे बात कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। आपका बहुत कीमती और महत्वपूर्ण समय जो आपने मुझे दिया, इसके लिए बहुत धन्यवाद।